चोटे परदे के सबसे पॉपलर टीवी शोव, CID में सीनियर इंस्पेक्टर अभिजीत बन कर मशूर हुए अभिनेता, आदित श्रिवास्तव ने एक नहीं, दो नहीं, बलकि पूरे 13 साल तक लोगों को अपने शादिर दिमाग छान बीन से आज भी घायल करके रखा हुआ है लेकिन दोस्तों आपको अभिनेता, आदित श्रिवास्तव की CID गिरी के बारे में सब कुछ पता होगा, पर शायद आप ये नहीं जानते होंगे कि इन्होंने CID शो में काम करने के लिए निर्माताओं के सामने तीन ऐसी शर्ते रखी थी, जिसके चलते ही ये इस शो के लि आप से रूबरू करवाते हैं, पर उससे पहले इनके लिए एक लाई करना ना भूलें, नमबर एक में लीड रोल, ये बात तो आपको पता ही है कि CID शो का एक एहम किरदार रहा है सीनियर इंस्पेक्टर अभिजीत का, जिसमें आपको काफी लंबे समय तक सिर्फ और सिर् दरसल जब ये शो के लिए ओडिशन दे रहे थे, तभी इन्होंने निर्माता के सामने ये शर्त रख दी थी, कि ये शो में तभी काम करेंगे जब इन्हें में लीड रोल ओफर होगा, और निर्माताओं ने भी इनकी इस जिद को फटा फट मानते हुए, इन्हें सीनियर इ प्रिवास्तव ने CID में कदम रखने से पहले ही बॉलिवुड की विवादित मूवी बैंडिट क्वीन में कदम रखा था, जिसकी वज़े से इनकी पॉपलारिटी दिन दुगनी राच चौगनी हो गई थी, इसी के दम पर जब ये CID सीरियल में एंट्री कर रहे थे, तब इन्होंने दूसरी शर्त ये रखी कि ये CID में तभी काम करेंगे जब इन्हें सबसे जादा पर डेफीस मिलेगी और आपको यकीन नहीं होगा कि आज से पिछले 20 साल पहले इन्हें 10,000 रुपे पर एपिसोड मिलते थे, जो आज के टाइम पर 1,000,000 रुपे से भी जादा ह जी हां हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि CID सीरियल में काम करने के लिए अभिनेता आदित श्रिवास्तव ने तीसरी शर्त रखी थी कि इन्हें सीरियल में लंबे समय तक पॉपलारिटी मिलनी चाहिए और आपको याद भी होगा कि जब तक ये शो चल रहा था तब तक अभिजीत के कैरेक्टर को दिखाया गया था और शो में राइटर्स ने भी इनके किरदार को इतनी बखुवी तरीके से लिखा था कि शो में अभिजीत का कैरेक्टर ही सिर्फ जगमगाता था हलाकि दर्शकों को भी शो में बहुत सारे कलाकारों के किरदारों को छोड़ कर सिर्फ और सिर्फ सीनियर इंस्पेक्टर अभिजीत का ही कैरेक्टर जादा पसंद आया था तो दोस्तों अभिजीत के किरदार में अभिनेता आदित्य श्रिवास्तव आपको कैसे लग रहे थे आप अपना जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं और इसी तरह की लेटेस्ट वीडियोज को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न कुले